नमस्कार, माझे नाव वैभव बालाजी सोनवणे. शाळेचे नाव जिल्हा परिषद प्राथमिक शाळा कोठाराजैनपूर, तालुका भोकरदन, जिल्हा जालना. वर्ग आठवा, विषय स्पर्धा परीक्षा वाचन. हिंदी आठ, हिंदी पाठ दूसरा, वारिस कौन. एक राजा था, उसकी चार बेटियां थी। राजा ने सोचा, इन चारों को में से जो बुद्धिमती होगी उसे अपना राजपाट सौंपूंगा। इसका फैसला कैसे होगा, वही सोचने लगा। अंत में उसे एक उपाय सूझ गया। उसने एक दिन चारों बेटियों को अपने पास बुलाया बुलाया। सभी को गेहूं के दाने सौ सौ दाने दिए और कहा, इसे तुम अपने पास रखो, पाँच साल बाद मैं जब इन्हें मांगूंगा तब मुझे वापस कर देना। गेहूं के दाने लेकर चारों बहनें अपने अपने कमरे में लौट आई। बड़ी बहन ने उन दानों को खिड़की के बाहर फेंक दिया। उसने सोचा, आज से पाँच साल बाद पिताजी को गेहूं के इन दानों को की याद रहेगी क्या, और जो याद भी रहेगा तो भंडार से लेके दूसरी बहन भंडार से लेके दे दूंगी। तो दूसरी बहन ने दानों को चांद की एक डिब्बी में डालकर उसे मखमल के थैली में बंद करके सुरक्षा से अपनी संदूक की में डाल दिया। सोचा, पाँच साल बाद जब पिताजी ये मांगेंगे तब मैं उन्हें वापस कर दूंगी। तीसरी बहन ने बस सोचती रही इसकी इसका क्या करूं। चौथी और छोटी बहन तनिक बच्ची थी, शरारतें करना उसे बहुत पसंद था। उसे गेहूं के दाने भुनवा के बहुत पसंद थे। उसने दानों को भुनवा कर खा डाला और खेल में मग्न हो गई। तीसरी राजकुमारी को इस बात की यकीन था कि पिताजी ने इन्हें यूं ही दाने नहीं दिए होंगे, जरूर इसके पीछे कोई मकसद होगा। पहले तो उसने भी अपनी दूसरी बहनों को तरह ही उन्हें सहेज कर रख देने की सोच ली थी, लेकिन वो ऐसा न कर सकी। दो तीन दिन तक वो सोचती रही, फिर उसने अपने कमरे की खिड़की के पीछे पीछे वाली जमीन में दाने बो दिए। समय पर अंकुर फूटने, पौधे तैयार हुए, दाने निकलने। राजकुमारी ने तैयार फसल में से दाने निकाले और फिर से बो दिए। इस तरह पाँच साल बाद वर्ष में उस उसके पास ढेर सारा गेहूं तैयार हो गया। पाँच साल बाद राजा ने फिर से चारों बहनों को बुलाया और कहा, आज से पाँच साल बाद मैंने तुम्हें चार चारों को गेहूं के दाने सौ सौ दाने दिए थे, वो कहाँ है?
कि पाँच साल बाद मुझे वापस करना। कहाँ है वो दाने? रा, बड़ी राजकुमारी ने भंडार घर जाकर गेहूँ के दाने ले आई और राजा को दे दिए। राजा ने पूछा, क्या ये वही दाने हैं जो मैंने तुम्हें दिए थे? पहले तो राजकुमारी ने कहा, यह दिया, मगर राजा ने कड़कड़ पूछा तब उसने सच्ची बात बता दी। राजा ने दूसरी राजकुमारी से पूछा, तुम्हारे दाने कहाँ है? दूसरी राजकुमारी ने अपनी संदूक में मखमल के कोतवाल में डिब्बी में उठा लाई, जिसमें से उसे गेहूँ के दाने सहेज कर रख दिए थे। राजा ने खोल कर देखा तो दाने सड़ गए थे। तीसरी राजकुमारी ने तुमसे क्या किया उन दानों को? तीसरी ने, मैं इसका उत्तर अभी नहीं दे पाऊँगी, क्योंकि जवाब पाने के लिए आपको दूर जाना पड़ेगा और मैं वहाँ आपकी कल ले चलूँगी। राजा ने चौथी और सबसे छोटी राजकुमारी से पूछा। उसने उसी बेवफाई से जवाब दिया, उन दानों को कोई कीमत है पिताजी? वैसे तो ढेर ढेरों के दाने भंडार में पड़े हुए हैं। आप तो जानते हैं, मुझे गेहूँ के दाने भून भूनकर खाने के बहुत अच्छी लगते हैं, सो मैं उन्हें भुनवा कर खा गई। आप भी पिताजी किन किन चक्करों में पड़ जाते हैं। सभी ने सभी के उत्तर से राजा बड़ी निराश निराशा हो गया। चारों में अब जे केवल तीसरी बेटी छोड़ी थी, उम्मीद थी। दूसरी दिन तीसरी राजकुमारी ने राजा के पास आई, उसे कहा, चलिए पिताजी, मैं आपको दिखाऊँगी मैं गेहूँ के दाने कहाँ है। राजा रथ पर सवार हो गया। रथ महल नगर पार करके खेत की तरफ़ बढ़ा। राजा ने पूछा, आखिर रथ छोड़े है तुमने वो सौ दाने इस दानों को लिए तुम मुझे कहाँ कहाँ चक्कर लगवाई हो? तब तक रथ एक बड़े से हरे भरे खेत में सामने रुक गया। राजा ने देखा सामने तो बहुत बड़ा खेत गेहूँ की फ़सल थी, उसकी बालियों हवा में झूम रही थी। राजा ने कोई खुशी भरा गीत सुना रही हो। राजा हैरान होकर राजकुमारी से और देख देखने लगा। राजकुमारी ने कहा, पिताजी, ये वही दाने जो लाखों लाखों दाने रूप में आए हैं। मैं उन्हें दानों को बोकर इतनी अधिक फ़सल तैयार की हूँ। राजा ने उसे गले लगाया और निश्चित हो तुम मेरी राज्य की सच्ची उत्तराधिकारी हो। धन्यवाद।